मान लीजिए आपके पास एक convex lens है, यदि हाफ ऑफ द पोर्शन को आपने black paper से ढक दिया है तो क्या इसमें भी ये कंप्लीट इमेज फॉर्म करेगा? आइए इसको समझते हैं। यदि मैं ऑब्जेक्ट को यहाँ पे प्लेस करूँ तो नॉर्मली जब हम रे डायग्राम बनाते हैं तो ही रे को कंसीडर करते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इस पॉइंट से ऑल डायरेक्शन में रेज इमिट होती हैं। कुछ पोर्शन रे को यदि हम कंसीडर करें तो ये रे मान लीजिए लेंस पे आ रही है। आफ्टर रिफ्लेक्शन जहाँ पे सारी रेजें इंटरसेक्ट करेंगी वहाँ पे रियल इमेज फॉर्म होगा जो कि इन्वर्टेड होगा। चूँकि सारी रेज आके इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इस टाइम जो इमेज होगा काफ़ी शार्प होगा और क्लियर होगा। लेकिन जैसे ही हम कुछ पोर्शन को ढक देते हैं, इस बार ऑब्जेक्ट को मैं सेम प्लेस पे ही रख रहा हूँ। सारी रेज जितनी मैंने पहले की थी उतनी ही है अभी भी, लेकिन आप देख रहे हैं कि जो रे ये वाली है ये आके एब्जॉर्ब हो जाएगी इस पेपर से या इससे पास होके अब आगे नहीं जाएगी। लेकिन जो रिमेनिंग रेज है ये रिफ्लेक्ट होके सेम पॉइंट से होके पास करेंगी और इमेज फॉर्म हो जाएगा। पहले और इसमें क्या डिफरेंस है, इस बार इमेज थोड़ा सा डिम होगा, हल्का डिम होगा, क्योंकि सारी रेज का इंटरसेक्शन नहीं हो रहा है। अगेन मैं थोड़ा सा और कवर करता हूँ इसको, फिर मैं ऑब्जेक्ट को वहीं पर प्लेस करूंगा। अगेन सारी रेज यहाँ से इमिट तो होंगी, लेकिन कुछ रेज ढक जाएंगी इससे। आफ्टर रिफ्लेक्शन वही रेज इंटरसेक्ट करेंगी जो कि क्लियर है, इनके पाथ में कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है। इमेज फॉर्म होगा यहाँ पर, लेकिन इस बार थोड़ा सा और डीम हो जाएगा इमेज। इमेज की शार्पनेस घटती जा रही है। अगेन मैं थोड़ा और कवर कर रहा हूँ, फिर सारी रेज आएंगी, लेकिन जो रेज यहाँ पे ढक चुकी हैं वो रिफ्लेक्शन वहाँ पे नहीं होगा और फिर इमेज फॉर्म होगा, बट इस बार और डीम हो जाएगा, यानी शार्पनेस फिर डिक्रीज कर गई। यानी अब आप आइडिया समझ चुके हैं कि कैसे इमेज की इंटेंसिटी कम होती जा रही है। इस बार मैं इसको थोड़ा सा और ढक रहा हूँ, फिर इमेज बनेगा, लेकिन इस बार भी इमेज की शार्पनेस और रिड्यूस हो जाएंगी। फाइनली मैं पूरे हाफ पोर्शन को कवर कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट को सेम प्लेस पे रखा हूँ, सारी रेज आ रही हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि जितनी रेज इस black paper से ढकी हुई है उनका रिफ्लेक्शन कुछ पोर्शन हो रहा है, बट ये बाहर नहीं जा पा रही है, तो इनका इंटरसेक्शन यहाँ पे नहीं मिलेगा आपको, ये रेज यहाँ से मिसिंग है, लेकिन इमेज फॉर्म हो रहा है। यहाँ पर एकदम डीम इमेज मिलेगा क्योंकि पहले इतनी रेज यहाँ पे इंटरसेक्शन नहीं हो रही है, तो इमेज काफ़ी डिम रहेगा, शार्पनेस रिड्यूस हो जाएंगी। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया, जैसे जैसे हम रेज को ढकते जा रहे हैं इमेज की शार्पनेस रिड्यूस होते जा रही है या डिम होते जा रही है।
आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएँ। यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.